भैया रो राम राम, आप पूरे सुन रहे बुंदेली चुगली रेडियो, हम हैं राजेंद्र त्रिवेदी। खबरन को पिटारो खुल गो भैया रो, तो सभी जनों ने बुंदेली में खबरन को आनंद लो बुंदेली चुगली रेडियो के माध्यम से। पहली खबर है भैया, बेईमानी में भी ईमानदारी। भोपाल एम्स के डिप्टी डायरेक्टर ने फार्मासिस्ट से घूस मिलवे से पहले ही कर दो बिल पास। दादा वकील और पिता एएसपी रहे। एक लाख रुपया की रिश्वत लेवे के आरोप में गिरफ्तार एम्स भोपाल के डिप्टी डायरेक्टर प्रशासन धीरेन्द्र प्रताप सिंह ने बेईमानी में भी ईमानदारी दिखाई है। जांच में खुलासा वो है कि धीरेन्द्र को फार्मासिस्ट पे इतनो भरोसा हतो कि व्हाट्सएप कॉलिंग पे रिश्वत की डील होवे के बाद उनको चालीस लाख रुपया को बिल पास कर दो गो। बिल पास करवे के बाद वे रिश्वत लेवे सायपुरा अपने घर पहुंच रहे थे, जहां सीबीआई ने एक लाख रुपया रिश्वत ले तो भाई ट्रैप कर लो, उन्हें रंगे हाथन पकड़ लो। अब तक की जांच में धीरेन्द्र के पास से करीब दो करोड़ रुपया की संपत्ति होवे को पता चलो है। इनसे ज्यादा भी संपत्ति को खुलासा हो सका। जांच एजेंसी ने बैंक से धीरेन्द्र व उनके परिवार की डिटेल मंगवाई है। सीबीआई रविवार को आरोपी को कोर्ट में पेश करो और कोर्ट ने धीरेन्द्र को एक अक्टूबर तक के लाने रिमांड पे सीबीआई को सौंप दो। बता दें कि शनिवार को सीबीआई के एम्स के डिप्टी डायरेक्टर को एक लाख रुपया की रिश्वत ले तो भाई रंगे हाथन दबोचो गो। तो सीबीआई एसपी पी के पांडे ने लोगन से अपील करी है कि रिश्वत लेवे वाले लोगन को सीबीआई से तुरंत शिकायत करें। दूसरी खबर आ रही है भैया मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश में माफिया को दो करोड़ को बंगला ढहाओ गो। शराब की तस्करी से कमाई करोड़ों रुपया, चालीस की उम्र में पैंसठ केस दर्ज, दो एएसपी और एक सौ दस जवानन के सामने जेसीबी से गिराओ गो बंगला। जबलपुर में पुलिस प्रशासन और नगर निगम की टीम ने शराब माफिया टिंकू सोनकर पर बड़ी कार्रवाई करी है। रविवार को सवेरे उनके दो करोड़ को आलीशान बंगला ढहा दो गो।
कोनो तरह को बवाल ना हो, कोनो तरह को ऊधम ना हो, ई के लाने दो एएसपी, 110 पुलिस कर्मियों, 50 से ज्यादा नगर निगम कर्मियों को प्रशासनिक अधिकारियों की मौजूदगी में जा कार्रवाई करी गई। कैलाशपुरी गुप्तेश्वर निवासी 40 वर्षीय कुलदीप उर्फ टिंकू सोनकर पे गोरखपुर में 65 मामला दर्ज हैं। इसे ज्यादा शराब तस्करी और जुआ फड़ चलावे के मामला दर्ज हैं। एसडीएम गोरखपुर दिव्या अवस्थी के मुताबिक खसरा नंबर 46 में टिंकू सोनकर ने 3500 वर्ग फीट जमीन पे अवैध दो मंजिला आलीशान भवन और 1000 वर्ग फीट में हाल बनवाओ हो तो कुल एरिया 6000 वर्ग फीट है। आरोपी की जमीन की कीमत एक करोड़ पचास लाख रुपया, मकान की कीमत करीब दो करोड़ रुपया। राजस्व रिकॉर्ड में यह जमीन भारतीपुर निवासी हंसराज पुत्र हुब्बीलाल सोनकर के नाम पे दर्ज है। मध्य प्रदेश में तीन दिन में इकसठ केस कोरोना के, चौबीस घंटा में नौ केस सबसे ज्यादा भोपाल में तीन पॉजिटिव मिले, इंदौर में दो, राजगढ़, झाबुआ, उमरिया, अनूपपुर में एक एक मामले। प्रदेश में अभी तक 117 एक्टिव केस मिले हैं। मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले में लगातार सामने आ रहे हैं। पिछले तीन दिनों में प्रदेश में इकसठ कोरोना के नए मरीज मिले हैं। शनिवार को प्रदेश में कोरोना के नौ नए संक्रमित मिले हैं। इनमें सबसे ज्यादा भोपाल में तीन मामला सामने आए हैं। इसके बाद इंदौर में दो, अनूपपुर और झाबुआ, उमरिया, राजगढ़ में एक एक मामला सामने आओ है। अब तक पूरे प्रदेश में 117 एक्टिव केस मिल चुके हैं। प्रदेश में गुरुवार को और शुक्रवार को दो दिनों में बावन कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। तो एक व्यक्ति की मौत की भी खबर आ रही है। इनमें बयालीस मामलों में अकेले इंदौर से हैं, उतना बाकी छह भोपाल और विदिशा, अनूपपुर, बड़वानी और ग्वालियर से एक एक संक्रमित मिले हैं। विदिशई में एक कोरोना संक्रमित की मौत की रिपोर्ट भी आ रही है। प्रदेश में छोटे जिलों में लगातार संक्रमण की जद में आ रही हैं। शनिवार को भोपाल, इंदौर के अलावा राजगढ़, झाबुआ, उमरिया, अनूपपुर में संक्रमित मिली हैं। दस मरीज भैया ठीक भी भई हैं। प्रदेश में अब तक सात लाख बानवे हजार चार सौ छियासी लोग संक्रमित हो चुके हैं। इनमें से सात लाख इक्यासी हजार आठ सौ इक्यावन ठीक भी हो चुके। अब तक कोरोना के कारण दस हजार पाँच सौ अठारह लोगों की मौत हो चुकी है। अब प्रदेश में एक सौ सत्रह एक्टिव केस हैं। इतने पर रिकवरी रेट अंठानवे प्रतिशत से ज्यादा और पॉजिटिविटी रेट zero point zero one percent है। जब खुशी की बात है भैया प्रदेश के लाने और सभी जनन के लाने।
अगली खबर भैया, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष को दिग्विजय सिंह पे पलटवार। बीडी शर्मा ने पूछो का मदरसन में राष्ट्रवादी लोग तैयार होते हैं का। पूर्व मुख्यमंत्री ने कही हती कि हमारी लड़ाई धर्म के खिलाफ नफरत फैलावे वालन से है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह को पलटवार करू है। शर्मा ने दिग्विजय सिंह के सवाल को जवाब दे भाई पूछो है कि का मदरसन में राष्ट्रवादी लोग तैयार होते हैं। जो व्यक्ति आतंकवाद और नक्सलियन के संग खड़ो होते हैं वो राष्ट्रवादी संगठन आरएसएस और शिशु मंदिर पे सवाल खड़े कर रहे है। दरअसल एक दिन पहले दिग्विजय सिंह ने बयान दो हतो कि हम जिनसे लड़ रहे हैं उन्हें शिशु मंदिर से नफरत ही सिखाई जाती है। इनकी नफरत के कारण ही देश में दंगा होते हैं। उनने केंद्र और राज्य सरकार की जन विरोधी नीतियों को लेकर उन्नीस विपक्षी दलन के संग शनिवार को आयोजित धरना को संबोधित करत भाई हर कई हती कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान बनावे की सबसे पहली पहल वीर सावरकर ने करी हती। दिग्विजय सिंह ने कही है कि अंग्रेज जानत हते कि हिंदू मुसलमान को एक संगे नहीं रखने, इसे सावरकर को अंडमान जेल से लेके आए जो अंग्रेज चाहत हते वे काम सावरकर ने करो। जो सभी आजादी की लड़ाई में कभू शामिल नहीं भय। जब जम्मू कश्मीर में धारा 370 लागू करी गई हती उस समय जवाहरलाल नेहरू की कैबिनेट में श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी शामिल हते और ये लोग कह रहे हते कि 70 साल में कछु नहीं भव। यदि देश में संविधान नहीं हो तो, तो मोदी जी प्रधानमंत्री ना बन पाते। दिग्विजय सिंह के आरोपन में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने रविवार को छतरपुर में मीडिया से बात करत भये जवाब दो है। उनने कही है कि सरस्वती शिशु मंदिर में राष्ट्रवाद को पाठ पढ़ाओ जाते है, नफरत को नहीं। उनने कांग्रेस को आड़े हाथ लेत भय कही है कि जिनको अस्तित्व खत्म हो रहा है वे गठबंधन कर रहे हैं। कांग्रेस देश में जीरो की तरफ जा रही है। बंगाल चुनाव में गठबंधन करो तो वामपंथी जीरो हो गए। उनने कही कि इनके विचार भी शून्य हो चुके हैं। दिग्विजय सिंह अपने बड़बोलेपन के लाने जाने जाते हैं, ऐसो बीडी शर्मा को क्या वो है। अगली खबर है भैया कटनी से। कटनी में गड्ढा में डूबे दो बच्चन की भई मौत। सिविल लाइन प्लांट के लाने खोदे गए थे गड्ढा, गड्ढन में भरो तो बरसात को पानी, चार घंटा के बाद मिले दो ही जनन के शव। कटनी में सिविल लाइन प्लांट बनावे के लाने खोदे गए गड्ढन में दो ब-, मासूम बच्चा डूब गए। करीब पांच घंटा चले रेस्क्यू में दोनों के शव निकाल लाए गए हैं। पुलिस ने दो ही शवन को पोस्टमार्टम के लाने भेजो है। हादसा के बाद से परिजन और क्षेत्र के लोगन में आक्रोश है। लोगन को आरोप है कि रहवासी क्षेत्र में सिविल लाइन को प्लांट लगाए जावे को विरोध शुरू से करो जा रहा हो तो बावजूद जिम्मेदारन ने अनसुनो कर दो। प्लांट को गड्ढा रहवासी क्षेत्र में नहीं खोदो जाए, इको पहले से विरोध हो रहा तो लेकिन ये नहीं माने और हादसा हो गया। पुलिस ने बताया है कि कठुला बस्ती निवासी रामदास बेन की बेटी रिया अश्व बेन 9 वर्ष और दिनेश बेन को बेटा कृष्णा 8 वर्ष दो ही रविवार को सवेरे 7 बजे घर के पीछे खेल रहे हते और कछु देर बाद जब दो ही बच्चन के परिजन उनको नहीं देखे तो उन्होंने उनकी तलाश करी। घर के पीछे बने सीवर लाइन के प्लांट के गड्ढा के पास बच्चन की चप्पलें देखी। ई पे गड्ढा में बच्चन की तलाश क्षेत्र के लोगों द्वारा शुरू करी गई। पुलिस को सूचना दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने नगर निगम को बुलाओ। मौके पर फायर ब्रिगेड और नगर निगम की रेस्क्यू टीम भी पहुंच गई। लोहे के जाल से गड्ढा में डाल के बच्चन की खोजबीन करी गई। करीब 4 घंटा चले सर्चिंग के बाद दो ही बच्चन के शव गड्ढा से बाहर निकाल लिए गए। अगली खबर आ रही भैया खंडवा से। खंडवा में वेटनरी डॉक्टर पे हमला, मेरी प्रेमिका को क्यों मारा कह के लठ से खूब पीटो, हेलमेट पहनो हतु सो सिर सिर में नई जान भी बच गई। खंडवा में एक वेटनरी डॉक्टर पे जान ले, जानलेवा हमले को वीडियो सामने आओ है। डॉक्टर जैसे ही अपने दफ्तर पे बाइक से पहुंचे तो उन पे हमला कर दो गो। लठ से सिर और हाथ पैर में पूरे शरीर में वार करे गए, लेकिन गनीमत रही कि डॉक्टर हेलमेट पहने थे जिनसे उनकी जान बच गई। पुलिस ने पिटाई के दौरान कही है कि हमारी प्रेमिका को काय मारो, पीड़ित डॉक्टर की भतीजी आरोपी की कथित गर्लफ्रेंड बताई जा रही है। मामला शुक्रवार को बताया जा रहा है। सुलगांव में तैनात वेटनरी डॉक्टर केसी पंचोली ने धनगांव थाने में एफआईआर दर्ज कराई थी। डॉक्टर पंचोली ने पुलिस को बताया हो तो कि आरोपी बालकृष्ण सागर 35 निवासी बड़वाय ने हम पे जो कह के लठ से हमला कर दो कि हमारी प्रेमिका को काय मारो, हमने नहीं मारो, हमने पूछी, ई के बाद भी उन्हें कोनो जवाब नहीं दो, उन्हें लठ हमारे ऊपर बरसा दे। अगली खबर है भैया, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा के सख्त तेवर। छतरपुर में बोले अफसर बेलगाम ना हो, उन्हें टाइम पे आने पड़े, हद में रहने पड़े, नहीं तो मुख्यमंत्री से करवी बातचीत। लवकुश नगर में शनिवार को भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और खजुराहो लोकसभा सांसद बीडी शर्मा के तीखे तेवर देखने को मिले हैं। ऐसा लग रहा हो तो कि वे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के पद चिन्हन पे निकल पड़े हैं, चल पड़े हैं। शर्मा ने लवकुश नगर में मंच से अधिकारियों को चेतावनी दी कि सभी अधिकारी कर्मचारी समय पे ऑफिस आए, जनता के कामन में जुट जाएं, अपने ऑफिस में रहें, इते उते ना घूमे, नहीं तो उनके खिलाफ कार्रवाई करी जाए। शनिवार को बीडी शर्मा सभा को संबोधित कर के छतरपुर पहुंचे हते। सभा में एसडीएम को इंगित करके, इशारों करके आधार मामला में कड़क लहजे में फटकार लगाऊ तो भाई शर्मा ने कई के आधार केंद्र काय बंद कराए गए, उन्हें चालू करो। उनने कई के एसडीएम हो चाहे कोनो अन्य अधिकारी हो, कान खोल के सुन लो, इतने की गरीब जनता के लाने आपका ऑफिस में टाइम से आके बैठने पर और काम करने पर है। जनता के काम के लाने इते उते नहीं भटको चाहिए। अगर अधिकारी आपसे शाम 5 बजे तक ऑफिस में ना बैठे मिले तो हम मुख्यमंत्री से ई विषय में जरूर बात करवी। शर्मा ने आगे बात कही है कि अधिकारियों को अब काम करने पड़े, अधिकारी इतने बेलगाम नहीं हो सकते हैं, उन्हें अब हद से हद में रहने पड़े। परेशान और बेबस लोगों के काम करने पड़े, लोगों के काम के लाने समय पे आके ऑफिस में बैठने पर है और काम करने पर हैं, और अगर इतना नहीं कर पा रहे तो वे नौकरी भी छोड़ सकत। सांसद शर्मा ने लवकुश नगर में सिविल अस्पताल के लाने चिकित्सा उच्च शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री से बात करके जल्द से जल्द सिविल अस्पताल खुलवावे की भी बात कही है। यूपीएससी सेकंड टॉपर जागृति की दिल, दिलचस्प स्टोरी। छोटे से गांव में पढ़ी, स्कूल के समय से बन गई हती टीचर, गलत करवे पे लगाती थी फटकार। जागृति नाम रखबे के पीछे भी, भी है एक रोचक कहानी। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिला से महज 8 किलोमीटर दूरी पर स्थित निवारी गांव है। गांव देश में दुनिया के पटल पे छा गए है। ई बात को कोगो इल्म ही ना हतो, आखिर निवारी ने ऐसो का कर दो कि देश दुनिया जानन लगो। जानत हैं कि आखिर जा वजह है का, एक्सक्लूसिव रिपोर्ट की आखिर है का। दरअसल निवारी में पैदा भई और पली बड़ी लड़की गांव से निकल के देश की सबसे कठिन मानी जावे वाली परीक्षा यूपीएससी में टॉप करो है। माता पिता देश प्रदेश और निवारी को नाम रोशन करो है। बात कर रहे हैं जागृति अवस्थी की। जागृति को बचपन यही गांव की गलियन में बीतो है। आज निवारी के हर व्यक्ति, बच्चा, बूढ़ो, जवान, महिला, पुरुष सब ओई की वजह से गर्व महसूस कर रहे हैं कि बिटिया होए तो ऐसी, यही से कहा तो भैया रो कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, मोदी जी को नारा भी है। अगली खबर आ रही भैया, स्टेट पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में वुमन पावर 320 किलो वजन उठा के सागर की बेटी आयुषी ने जीतो सिल्वर मेडल। बड़नगर उज्जैन में आयोजित स्टेट पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 में 320 किलोग्राम वजन उठा के सागर की बिटिया आयुषी अग्रवाल ने सिल्वर मेडल हासिल करो है। कोच शैलेंद्र एडमिन ने बताओ कि उज्जैन पावर लिफ्टिंग एसोसिएशन द्वारा बड़नगर में भाई 3 दिवसीय प्रतियोगिता में आयुषी ने 76 किलोग्राम सीनियर वर्ग में हिस्सा लो हतो। उनने उमें 320 किलोग्राम को वजन उठा के सिल्वर मेडल हासिल करो है। एक के संगे आयुषी सागर जिला में स्टेट चैंपियनशिप में मेडल हासिल करने वाली पहली महिला खिलाड़ी भी बन गई। आयुषी केरल में होवे वाली नेशनल पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश को प्रतिनिधित्व करें। आयुषी परकोटा निवासी अशोक अग्रवाल की बिटिया और यश अग्रवाल की बहन है। वे बड़नगर से रविवार को सागर लौटी हैं।
अगली खबर है भैया, मच्छरन को आतंक, कोरोना से ज्यादा डेंगू को डर। दो माह में पांच हजार घरन में लार्वा, डेंगू के छिहत्तर मरीज मिले, कोरोना के उन्नीस केस। जिले में पिछले दो माह में कोरोना मरीजन की संख्या घटी है तो होता ही डेंगू पॉजिटिव की संख्या बढ़ रही है। कोविड के बाद अब डेंगू को डर तेजी से फैल रहा है। अगस्त और सितंबर इन दो महीनों में कोविड पॉजिटिव उन्नीस मरीज मिले हैं तो तई डेंगू पॉजिटिव मरीजन की संख्या इसे चार गुना बढ़ गई है। शनिवार तक जिला में छिहत्तर डेंगू पॉजिटिव सामने आ चुके हैं, जबकि संभावित मरीजन की संख्या एक सौ पंचानवे है। डेंगू के हर दिन दो पांच केस सामने आ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के सर्वे में शनिवार को जिले में पाँच सौ चौवन घरन में डेंगू को लार्वा मिलो है, जिसका नष्ट करा के दवाइयन को छिड़काव करा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने बताया है कि डेंगू पे नियंत्रण के लाने कलेक्टर के निर्देश पर जिले में डेंगू पे प्रहार अभियान पंद्रह सितंबर से शुरू करो गए है। के तहत एक सौ नब्बे दल गठित करे गए हैं, जो दरवाजे दरवाजे जाके, घर घर जाके लार्वा को सर्वे को काम कर रहे हैं। प्रतिदिन औसत साढ़े नौ हजार घरन को सर्वे करो जा रहा है। अब तक सागर शहरी ग्रामीण क्षेत्र में एक लाख उन्नीस हजार आठ सौ नौ घरन को सर्वे करो जा चुको है। इनमें से पाँच हजार तीन सौ छत्तीस घरन में डेंगू को लार्वा मिलो है, जिसे तत्काल नष्ट कर दवन को छिड़काव करो गो है। शनिवार को जिला में डेंगू के तीन पॉजिटिव केस मिले, इनमें सागर शहरी क्षेत्र में एक भी केस नहीं मिलो। देवरी में एक तीस वर्षीय युवती और पैंतालीस वर्षीय महिला और शाहपुर में छब्बीस वर्षीय युवक डेंगू पॉजिटिव मिलो है। स्वास्थ्य विभाग के दल ने शनिवार को सोलह हजार सात सौ उनतालीस घरन को सर्वे करो। इनमें से पाँच सौ चौवन घरन में पाँच सौ चौवन घरन में डेंगू को लार्वा पाओ गो। अगस्त के अंत में डेंगू पॉजिटिव मरीजन की संख्या इकतीस थी, जो अब छिहत्तर तक पहुंच गई। पिछले पच्चीस दिनों में डेंगू पॉजिटिव पैंतालीस नए केस सामने आ चुके हैं। अगली खबर आ रही है, सेना को रुतबा महार रेजिमेंट में दो सौ अड़तालीस कैडेट ने दस माह की ट्रेनिंग करी पूरी, राष्ट्र सेवा की शपथ लेके बन गए सेना को हिस्सा। महार रेजिमेंट सेंटर में शनिवार को दो सौ अड़तालीस कैडेट्स की ट्रेनिंग पूरी हो चुकी है। उनकी पासिंग आउट परेड आयोजित करी गई। कार्यक्रम सवेरे से अनसुईया प्रसाद परेड ग्राउंड में संपन्न हुआ। में सेना के अधिकारियों ने पासिंग आउट परेड की सलामी ली। सभी दो सौ अड़तालीस कैडेट्स के दस माह की कठिन ट्रेनिंग की पूरी करके परेड मैदान के द्वारा राष्ट्र ध्वज के समक्ष संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा और राष्ट्र सेवा की शपथ लेकर नौसैनिक के रूप में अपने दायित्व को संभालो। इतने से ट्रेनिंग पूरी करके ये नौसैनिक अब देश की सीमन पे तैनात करे गए हैं। आंतरिक क्षेत्र में तैनाती होकर अपनी यूनिट को आगे बढ़ावे और राष्ट्र के प्रति समर्पित भाव से कार्य करने के लाने देश की रक्षा करें।
अगली खबर है भैया सागर से। सागर में बंदूकन के संगे पकड़ो उत्तर प्रदेश को गुंडा, बैग में दो देसी कट्टा और सत्रह जिंदा कारतूस लेके आ रहा तो सागर भोपाल रोड में घेराबंदी करके दबोचो गो, एक साथी भव फरार। सागर जिला के राहतगढ़ थाना की सिहोरा चौकी में पुलिस ने भोपाला भोपाल हाईवे पे पेट्रोलिंग के दौरान यूपी के गुंडा को देसी कट्टन के संग करो गिरफ्तार। कार्रवाई के दौरान उनके साथी मौके से फरार हो गए। मामला में पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार करके प्रकरण दर्ज करो होते ही फरार आरोपी की तलाश करी जा रही है। सूचना के अनुसार सिहोरा चौकी पुलिस ने भोपाल हाईवे पे पेट्रोलिंग कर रही थी, तबई ग्राम सुमरेड़ी से स्थित हनुमान मंदिर के पास दो युवक यूपी पासिंग बाइक लेके खड़े थे। उनने पुलिस की गाड़ी देखी तो भगन लगी। उस भगवे के संदेह को लेके पुलिस ने उनको पीछा करो, एक आरोपी को धर दबोचो, उतई दूसरो फरार हो गो। तलाशी लेवे पे आरोपी के पास मौजूद बैग में से तीन सौ पंद्रह बोर को देसी कट्टा, बारह बोर को देसी कट्टा, सत्रह जिंदा कारतूस, एक लोहे की गुप्ती बरामद करी गई है। पूछताछ में आरोपी ने अपना नाम शशांक शेखर उर्फ सोनू मिश्रा पुत्र बलराम मिश्रा तीस निवासी पोस्ट बंधुआ रजभर मजनूपुर कौशाम्बी उत्तर प्रदेश बताओ तो फरार भाई साथी को नाम फूलचंद प्रजापति बताओ जा रहा है। मामला में पुलिस ने उत्तर प्रदेश की पुलिस से भी संपर्क करो है। आरोपियों के संबंध में जानकारी ली जा रही है। इनमें सामने आओ है कि गिरफ्तार भाई आरोपी शशांक के खिलाफ आधा दर्जन से ज्यादा आपराधिक मामला दर्ज है। उतई अवैध रूप से हथियार लेकर सागर काय जा रहो हो तो इको हथियार कीखा देने हते, कीखा सप्लाई करनी हती, इकी भी पुलिस बारीकी से जांच कर रही है। राहतगढ़ थाना प्रभारी आनंद राज ने बताओ है कि हाईवे पे पेट्रोलिंग के दौरान यूपी के बदमाश को अवैध हथियारन के संगे गिरफ्तार करो गए हो। उनको एक साथी मौके से फरार होवे में कामयाब हो गए, जी की तलाश करी जा रही है। अगली खबर भी भैया सागर ही से है। सागर में लापता छात्रा को कुआं में मिलो शव। परीक्षा के कार्ड बोर्ड नहीं दिलावे से गुस्सा होके घर से गई हती छात्रा, खेत में कुआं में मिलो उको शव। सागर जिला के राहतगढ़ थाना क्षेत्र के ग्राम लालबाग में घर से लापता छात्रा को कुआं में मिलो है शव। छात्रा परीक्षा के लाने कार्ड बोर्ड नहीं दिलावे की बात से गुस्सा होकर घर से निकली हती। घटना की सूचना पर पुलिस ने मौके पर पहुंच के शव को पंचनामा बनाओ, पोस्टमार्टम कराओ। सूचना के अनुसार सुरभि पुत्री रामवरण यादव चौदह निवास चौदह वर्ष निवासी लालबाग सुबह करीब आठ बजे घर से बिना कोऊ खां बताए चली गई हती। बिटिया काफी देर तक घरे नहीं आई तो मताई खां चिंता भई। मताई ने दूध बेचबे गए पति रामवरण को मा, मामले की सूचना दी। रामवरण ने घरे आके बेटी की सुरभि की तलाश करी, रिश्तेदारन से पतो करो, लेकिन कहूँ कोनो पतो नहीं चलो। इसके बाद राहतगढ़ थाने पहुंच के मामला की शिकायत दर्ज करी। शिकायत मिलते ही पुलिस ने छात्रा की तलाश शुरू कर दी और घर के आसपास खेतन में छात्रा को खोजो। तब संदेह पे घर के पास खेत में बनी कुआं में सर्चिंग कराई गई। कुआं में सर्चिंग के दौरान छात्रा सुरभि को शव मिलो। शव को पंचनामा बना के पुलिस ने पीएम के लाने अस्पताल भिजवा दो है। तो भैया हरो जे हती ई की खबरें। खबरन को पिटारो लेके हम फिर आप लोगों के बीच में हाजिर हो भी। तब तक के लाने बुंदेली चुगली रेडियो से राजेंद्र त्रिवेदी खो दो विदा। भैया हरो सबई जनन खो मोरी राम राम।